Hello friends, I am Indrajeet and you are very welcome my YouTube channels. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे AADHAR CARD का स्टैंडर्ड फॉर्मेट हम कैसे भरें जिससे कि हमारा जो AADHAR CARD है वो रिजेक्ट ना हो पाए। ओके, जो अपडेट करने का वेबसाइट से ऑप्शन है वो हटा दिया गया। अब अपने मोबाइल फ़ोन से, कंप्यूटर, लैपटॉप से आप खुद अपना जो AADHAR CARD है अपडेट नहीं कर सकते। आपको किसी भी सी एस सी सेंटर पे चले जाना है और आपको अपना AADHAR CARD है वहीं से जो करेक्शन है वो करवाना है। ओके, अगर किसी भी महिला की नई शादी हुई है और वह अपने पति का नाम ऐड करवाना चाहती है तो आपको सी एस सी सेंटर पर जा कर के अपना AADHAR CARD है अपडेट करवाना है। ओके, जो आपका स्टैंडर्ड फॉर्मेट है कैसे भरें जिससे कि आपका जो AADHAR CARD है वो रिजेक्ट ना पाए। ओके, उससे पहले आप जान लीजिएगा कि स्टैंडर्ड फॉर्मेट भरने के लिए आप अपने नाम में, ओके, डेट ऑफ बर्थ में आपकी जो फ़ोटो है उसे सुधार करवा सकते हैं, एड्रेस सुधार करवा सकते हैं और जो भी डिटेल्स है एंड मोबाइल नंबर आप अपडेट करवाएंगे। इस स्टैंडर्ड शीट के साथ आप लोगों को मार्कशीट, ओके, अगर आप बच्चे का सुधार करवाना चाहते हैं तो आपको फादर्स का AADHAR CARD, ओके, साथ ही साथ आपको परिचय पत्र लगाना यहाँ पर अनिवार्य रहेगा, तभी आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट नहीं हो पाएगा। तो स्टैंडर्ड शीट अपडेट करवाने के लिए, ओके, जो आपका आधार अपडेट करवाने के लिए आपको स्टैंडर्ड शीट है वो पूरी फिल करनी है। स्टैंडर्ड फॉर्मेट को आप इस प्रकार से भरिएगा जिससे कि आपका जो AADHAR CARD है वो रिजेक्ट ना हो पाए। आपका डेट ऑफ बर्थ, ओके, देखेंगे रेसिडेंट वाले ऑप्शन पर आपको राइट करना है, Aadhaar card, full name, okay, CO की जगह पे आपके फादर्स का नाम या फिर हस्बैंड के नाम यहाँ पर एंटर करना है। हाउस नंबर, जो आपका एड्रेस है यहाँ पर स्ट्रीट रोड लाइन यहाँ पर एंटर करना है। लैंडमार्क, ओके, लोकेलिटी सेक्टर जो है आपका गांव है, शहर है। उसके बाद नीचे दोबारा से विलेज एंटर कीजिएगा, पोस्ट ऑफिस, डिस्ट्रिक्ट एंटर कीजिएगा। उसके बाद स्टेट अपना यहाँ पर डालिएगा, pin code number, date of birth fill कीजिएगा, सिग्नेचर, ओके, आपकी फ़ोटो पर इस प्रकार से यहाँ पर, ओके, देख सकते हैं, सिग्नेचर कीजिएगा, पूरी डिटेल्स यहाँ पर डालिएगा। ओके, यहाँ पर उदाहरण में आप देख सकते हैं, ये आप स्क्रीनशॉट नोट कर लीजिएगा। ओके, तो आप इस प्रकार से अपना जो स्टैंडर्ड फॉर्मेट है वो भरेगा जिससे कि आपका जो AADHAR CARD है वो रिजेक्ट ना हो पाए। मैं अपना वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ।